नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम Bablu Verma, Paper Hacker में आपका स्वागत है। हम देखने वाले हैं ba 4th semester हमारा चल रहा था, जिसमें हम पहुंच चुके थे। हमने हिंदी कवर कर लिया, जियोग्राफी कवर कर लिया, हिस्ट्री कवर कर लिया। अब हम शिक्षा शास्त्र की ओर चल चुके हैं, एजुकेशन की ओर बढ़ चुके हैं और यूनिट नंबर हम 4 पढ़ रहे हैं, ठीक है, जिसमें हम MCQ क्वेश्चन देख रहे हैं। अभी थ्योरिकल बाद में स्टार्ट करूंगा। MCQ, MCQ आपकी डिमांड थी, तो MCQ, MCQ अभी मैं करा रहा हूँ, ठीक है। तो हम 40 क्वेश्चन तक देख चुके हैं और हम 41 क्वेश्चन से आगे की ओर हम बढ़ेंगे, ठीक है। तो टाइम ना गवाते हुए फटाफट क्वेश्चनों को देख लेते हैं। और जिस किसी को PDF नोट चाहिए, ऐप नोट्स चाहिए, ठीक है, वो सारे के सारे आपको कहाँ मिलेंगी, प्लेलिस्ट चाहिए तो वो आपको हमारी साइट पर मिलेंगी, paper hacker dot in. वहाँ पर जाओ, सब कुछ अवेलेबल है। आप वहाँ पर जाके डाउनलोड करके फ्री भी फ्री ऐप अवेलेबल है, नोट्स को पे करना पड़ सकता है, दोनों है सेम ही, तो हमने दोनों आपको प्रोवाइड कर लिए हैं, जैसे आपकी मर्जी हो वैसा आप पढ़ सकते हो। अनुबंधित अनुक्रिया स्थापित होने के लिए निम्न की आवश्यकता होती है, तो किसकी आवश्यकता होती है ये बताना है। देखो, अनुक्रिया, अनुबंधित अनुक्रिया की बात कर रहा है, तो यहां पर आवश्यकता और प्रलंबन, व्यावघातन उद्दीपनों की अनुपस्थिति, सीखने वालों की मान्य सामान्य अवस्था, ये सभी हमें देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। तो आंसर क्या रहेगा, उपयुक्त सभी यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। अगले बात कर लेते हैं, अनुबंधित अनुक्रिया के नियंत्रण करने वाले तत्व हैं। जो अनुबंधित अनुक्रिया है उसको नियंत्रण करने वाले तत्व कौन-कौन से हो जाते हैं, तो बात करेंगे प्रभावशालिता और संबद्धता, उद्दीपकों की आवृत्ति, संवेगात्मक पुनर्कन और फल प्राप्ति की गाथा, उपयुक्त में से सभी कारक यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाते हैं, ठीक है। अगली बात करेंगे, अनुबंधित अनुक्रिया को प्रभावित करता है। जो अनुबंधित अभिक्रिया है उसको कौन प्रभावित करता है, तो अभ्यास, समय, अभिप्रेरणा, बुद्धि, अवस्था और आयु। अनुबंधित अनुक्रिया की बात कर रहा है। स्वास्थ्य, वातावरण, अनुबंधित और अनुक्रिया, ये सब की सब हो जाते हैं। ए भी सही होगा और बी भी सही होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगले बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, अनुबंधित अनुक्रिया सिद्धांत का नकारात्मक पक्ष कौन सा है। तो यहाँ दे रखा है आपका अनुबंधित अनुक्रिया का नकारात्मक पक्ष कौन सा है। देखेंगे, प्रौढ़ व्यक्तिगत पर प्रकाश प्रभाव कम होना, यह प्राणी को एक यंत्र मानता है जिससे चिंतन, कल्पना, तर्क आदि के आधार पर होने वाली अनुक्रिया इससे नहीं होती, या दोनों या फिर उपयुक्त में से सभी। तो देखेंगे आंसर क्या रहेगा, तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी, ठीक है। अगले बढ़ते हैं, अनुबंधित अनुक्रिया सिद्धांत से होता है, क्या होता है ये बताना है। अनुबंधित अनुक्रिया सिद्धांत से क्या होता है, उचित अभिवृत्ति का निर्माण होता है, मानसिक और संवेदात्मक संतुलन का उपचार होता है, प्रशिक्षण क्रिया में सहायक होता है। तो आंसर क्या रहेगा, उपयुक्त सभी, यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले बढ़ लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे।
थॉर्नडाइक द्वारा अपने सीखने के सिद्धांत के प्रयोग के लिए जिस जानवर का उपयोग किया जाता था वह क्या था? अब ये देखो थॉर्नडाइक के अनुसार की बात कर रहा है, थोड़ा सा क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, ठीक है। तो थॉर्नडाइक द्वारा अपने सीखने के सिद्धांत के प्रयोग के लिए किस जानवर का प्रयोग किया जाता था? तो वह था कुत्ता का प्रयोग किया गया था। आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी। अगले बात करते हैं, थॉर्नडाइक द्वारा सीखने अपने सीखने के सिद्धांत के प्रयोग के लिए किस जानवर का प्रयोग किया गया था? तो अभी हमने देखा था किसका, कुत्ते का प्रयोग किया गया था। अगले बात करते हैं, सूझ या अंतर्दृष्टि के सिद्धांत इस नाम से भी जाना जाता है, और कौन सा नाम है इसका ये बताना है। तो क्या नाम है इसका? गेस्टाल्ट सिद्धांत के नाम से भी इसको जाना जाता है। सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत किस नाम से और भी जाना जाता है? तो वो है गेस्टाल्ट सिद्धांत के नाम से भी सूझ या अंतर्दृष्टि के सिद्धांत को कहा जाता है। अगले बात करेंगे, कौन अधिगम के सिद्धांत से संबंधित है? तो अधिगम के सिद्धांत से कौन संबंधित है? तो अधिगम के संबंध से कौन है? ये है तुम्हारा पावलोव। कौन है? पावलोव यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर रहेगा, ठीक है। अगले बात करते हैं, हल के सीखने के सिद्धांत का नाम क्या है? हल के सीखने के सिद्धांत का नाम क्या है? तो वह क्या है? अनुर्वलन, अनुर्वलन का सिद्धांत। कौन सा? पुनर्बलन का सिद्धांत, ठीक है। हल के सीखने के सिद्धांत का नाम क्या है? पुनर्बलन का सिद्धांत, ठीक है। तो अगले बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ऐसे याद कर लो कि हल में बल पड़ा हुआ होता है ना, टेढ़ा होता है, बल पड़ा हुआ, तो ऐसे आप याद कर सकते हो इसके लिए पुनर्बलन का सिद्धांत। अगले बात करते हैं, शास्त्रीय अनुबंध के सिद्धांत में अन्य उद्दीपक का संकेत है, कौन सा है? अन्य उद्दीपक का संकेत कौन सा है? तो हमने देखा था एस आर हमने पढ़े हुई है, ठीक है। अगले बात करेंगे, डैश है अभ्यास या अनुभूति के परिणाम स्वरूप व्यवहार में होने वाला अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन क्या है? यहाँ पर क्या आना चाहिए? डैश है अभ्यास या अनुभूति के परिणाम स्वरूप व्यवहार में होने वाला अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन क्या है? अरे सीखना है, सीखना है अभ्यास या अनुभूति के परिणाम स्वरूप व्यवहार में होने वाले अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन क्या है? सीखना ही तो है। अगले बात कर लेते हैं, डैश ने सीखने के प्राथमिक नियमों की व्याख्या की। तो प्राथमिक में मैंने आपसे बात था आपको देख लेना है, तो था कहाँ मिलेगा? यहाँ पर थॉर्नडाइक ने की थी। तो थॉर्नडाइक ने सीखने के अभी प्राथमिक नियमों की व्याख्या की थी। अगले बात कर लेते हैं, यहाँ देखा है दूसरे मनोवैज्ञानिकों की अपेक्षा किसके सीखने के नियम अधिक प्रसिद्ध हुए? दूसरे मनोवैज्ञानिक की अपेक्षा किसके सीखने के नियम अधिक प्रसिद्ध हुए?
तो अधिक प्रसिद्ध किसके होंगे? जो बंदा पहला आया होगा, तो ई एल थॉर्नडाइक के अनुसार कौन हो जाएगा? E L Thorndike. अगले बढ़ते हैं, प्रभावशाली अधिगम में कौन अवरोध नहीं है? प्रभावशाली अधिगम में कौन अवरोधक नहीं है, कौन उसे नहीं रोकता, ये बताना है आपके लिए। तो प्रेरणा का अभाव, सीखने की परिस्थितियां, उद्देश्यपूर्णता, जीवन से संबंधित ना होना, यही बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यही नहीं रोकता है, बाकी सभी रोकते हैं। ठीक है, अगले बात करते हैं, डैश को क्रिया प्रसूत अनुबंध का सिद्धांत पावलोव के सिद्धांत का विकसित रूप है। तो किसका है ये बताना है। तो स्किनर का जो है, स्किनर का क्रिया प्रसूत संबंध का सिद्धांत, क्योंकि क्रिया प्रसूत अनुबंध का सिद्धांत किसका है? स्किनर का है। पहले पढ़ते आ रहे हैं इसके बारे में, है ना। मैंने कहा था सूत मतलब पूत, और पूत कौन होता है? नर होता है। नर माने, नर माने आदमी तो होगा ना, मतलब मैन की बात कर लेते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से मैंने याद भी करवाया था आपके लिए। तो स्किनर की क्रिया प्रसूत अनुबंध का सिद्धांत पावलोव के सिद्धांत का विकसित रूप है। ठीक है, अगले बात कर लेते हैं, सीखना अच्छे या बुरे के लिए व्यवहार में डैश है, क्या है? सीखना अच्छे या बुरे के लिए व्यवहार में परिवर्तन है। ठीक है, तो आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगले बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अट्ठावन, डैश क्रिया प्रसूत अनुबंध को समझने का मुख्य शब्द है। तो जो पुनर्वलंबन है, है ना, पुनर्वलंबन है वो क्रिया प्रसूत अनुबंध को समझने का मुख्य शब्द हो जाता है। तो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। अगले बात कर लेते हैं, एक परिस्थिति के, एक परिस्थिति से अर्जित ज्ञान परीक्षण व आदत दूसरी परिस्थिति में स्थानांतरित किया जाना क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? अरे स्थानांतरित कर रहे हैं तो वह क्या कहलाएगा? स्थानांतरण ही तो कहलाएगा। बिल्कुल सिंपल। आगे बात करते हैं, डिक्शनरी ऑफ एजुकेशन पुस्तक के लेखक कौन है? डिक्शनरी ऑफ एजुकेशन पुस्तक के लेखक कौन है? तो डिक्शनरी ऑफ एजुकेशन के पुस्तक कौन है? नन है। कौन है? नन है। आगे बात कर लेते हैं, यहाँ देखा है सीखने के नए क्षेत्र से प्राप्त करने वाले ज्ञान और कुशलताओं का और सोचने, अनुभव करने या कार्य करने की आदतों का सीखने के दूसरे क्षेत्र में प्रयोग करना असाधारण परीक्षण का स्थानांतरण कहा जाता है। यह है, यह किसका कथन है ये बताना है। ये कथन किसका है? पीटरसन का है। किसका है? पीटरसन। पीटर ही इतनी लंबी बात कह सकते हैं। तो सीखने के नए क्षेत्र में प्राप्त करने वाले ज्ञान या कुशलताओं का और सोचने, अनुभव करने या कार्य करने की आदतों का सीखने के दूसरे क्षेत्र में प्रयोग करना साधारणतया परीक्षण का स्थानांतरण कहा जाता है। यह कथन किसका है? पीटरसन का है। ठीक है, अगले बात कर लेते हैं। यहाँ दे रखा है अधिगम स्थानांतरण में समान तत्व का सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। तो बताएंगे समान तत्व का सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो समान तत्व सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? थॉर्नडाइक है। कौन है? थॉर्नडाइक आपको देखने को मिल जाते हैं। अगले बात कर लेते हैं, जब पूर्व अर्जित ज्ञान नवीन ज्ञान को अर्जित करने के में सहायक होता है तो वह है कैसा है? जब पूर्व अर्जित ज्ञान, पुराना ज्ञान नवीन ज्ञान में अर्जित करने में कोई सहायता करता है तो बताओ वह क्या है? तो वह एक धनात्मक स्थानांतरण है। कैसा है? धनात्मक स्थानांतरण है, मतलब बुरी ओर से अच्छी ओर परिवर्तित हो रहा है, तो क्या है? ये एक धनात्मक स्थानांतरण है। अगली बात करते हैं, अधिगम स्थानांतरण में सामान्यीकरण, सामान्यीकरण सिद्धांत दिया था। अधिगम स्थानांतरण में सामान्यीकरण सिद्धांत किसने दिया था? तो अभी हमने पढ़ा था थॉर्नडाइक के बारे में। नहीं, अधिगम स्थानांतरण क्या सामान्यीकरण सिद्धांत दिया था? अच्छा ठीक ठीक, अधिगम स्थानांतरण में सामान्यीकरण सिद्धांत दिया था किसने? जुड़ ने दिया था। किसने दिया था? जुड़ ने दिया था। ठीक है, अगली बात कर लेते हैं। यहां देखा है शिक्षण के शिक्षण के स्थानांतरण में सहायक स्थिति कौन सी नहीं है? शिक्षण के स्थानांतरण में सहायक स्थिति कौन सी नहीं है, वह आपको बताना है। तो जो सामान्यीकरण है वही स्थानांतरण की विधि नहीं है। ठीक है, तो आंसर क्या रहेगा? सामान्यीकरण आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगली बात करते हैं, रीजर और बैगले द्वारा अधिगम स्थानांतरण के संबंध में दिया गया सिद्धांत है। रीजर और बैगले द्वारा अधिगम स्थानांतरण के संबंध में दिया गया सिद्धांत कौन सा है? तो वह कौन सा है? मूल्य अभिगम। कौन सा है? मूल्य अभिज्ञान आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, अगले बात करते हैं, मानसिक अनुशासन के सिद्धांत के अनुसार अंतरण होता है। मानसिक अनुशासन के सिद्धांत के अनुसार अनुसरण होता है, किसका अनुसरण होता है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो कैसा अनुसरण होता है? स्वतः अनुसरण होता है। कैसा अनुसरण होता है? मानसिक अनुशासन के सिद्धांत के अनुसार अंतरण होता है स्वतः। ठीक है, अगले बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहां लिखा है समान अवयव को सिद्धांत दिया। समान अवयव का सिद्धांत किसने दिया था? समान अवयव का सिद्धांत किसने दिया था? तो इसको हम पहले पढ़ा था, थॉर्नडाइक ने ही समान अवयव का सिद्धांत दिया था। अगली बात करते हैं, सीखने सिखाने के सिद्धांत के संवर्तक प्रति प्रतिष्ठाकर्त सॉरी पुष्टिकर्ता हैं। सीखने सिखाने के सिद्धांत के संपर्तक प्रति पुष्टिकर्ता हैं, कौन है ये आपको यहाँ पर बताना है।
तो कौन है? वो है बर्ड। कौन है? वो आपको बर्ड देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अगली बात करते हैं, पहले से सीखा हुआ ज्ञान जब किसी नवीन परिस्थिति में सीखने का लाभ पहुंचता है तो उसे माना जाता है। क्या आप कहते हैं ये बताना है। तब उसको हम स्थानांतरण कहते हैं। क्या कहते हैं? तब हम उसको स्थानांतरण कहते हैं। पहले से सीखा हुआ ज्ञान जब किसी नवीन परिस्थिति में सीखने का लाभ पहुंचाता है तो उसे कहते हैं स्थानांतरण। क्या कहते हैं? स्थानांतरण कहते हैं। अगले बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अधिगम स्थानांतरण निर्भर करता है। जो अधिगम स्थानांतरण है वो किस पर निर्भर करता है ये बताना है। इच्छा, मानसिक योग्यता, शैक्षिक उपलब्धि पर, सामान्यीकरण की योग्यता, विशिष्ट विषय वस्तु की समानता पर, अध्ययन विधियों की समानता, अंतरण, मूल एवं परिमाण पर, उपरोक्त सभी पर। तो आंसर क्या रहेगा? उपरोक्त सभी पर निर्भर करता है। आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से अधिगम के स्थानांतरण के लिए क्या आवश्यक है? तो अधिगम के स्थानांतरण के लिए क्या आवश्यक है ये बताना है। तो क्या आवश्यक है? सकारात्मक अभिवृत्ति आवश्यक है। कैसी है? सकारात्मक अभिवृत्ति आवश्यक है। अगले बात कर लेते हैं, यहाँ देखा है स्किनर ने निम्नलिखित में से किस पर अपने प्रयोग किए? जो स्किनर था उसने किस पर प्रयोग किए थे अपने? तो जो स्किनर था यहाँ पर रा तो देख रहे हो ब्लास्ट में, वहां पर भी रा देख लेना, ठीक है। तो क्या रहेगा? कबूतर ने। स्किनर ने निम्नलिखित में से किस पर अपने प्रयोग किए थे? कबूतर ने प्रयोग किए थे। थॉर्नडाइक ने किस पर किए थे? कुत्ते पर किए थे। नेक्स्ट, क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत का दूसरा नाम है। क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत का दूसरा नाम क्या है? तो क्या है इसका नाम? साधनात्मक अनुबंध। क्या है? साधनात्मक अनुबंध आपको देखने को मिल जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा मनोवैज्ञानिक अधिगम के मानवतावादी सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो बताना है कौन नहीं है मानवतावादी सिद्धांत से संबंधित। तो कौन नहीं है? मिलर जो है वो इससे संबंधित नहीं है। अगले बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिगम के क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत थॉर्नडाइक के किस नियम पर आधारित है? तो थॉर्नडाइक का कौन सा नियम था ये यहाँ पर बताना है, जो अनुबंध सिद्धांत उस पर आधारित है। तो वह कौन सा है? प्रभाव का नियम है। कौन सा? प्रभाव का नियम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अगले बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा, सीखने का स्थानांतरण है। सीखने का स्थानांतरण कौन सा है? तो सीखी हुई वस्तु का अन्य परिस्थितियों में प्रयोग, यही क्या है? सीखने का स्थानांतरण है। सीखी हुई वस्तु का अन्य परिस्थितियों में प्रयोग, यही सीखने का स्थानांतरण है। अगले बात करेंगे, मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति हुई। मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई?
तो मोटा आदमी कैसे होगा? लेटा लेटा। तो आपको लैटिन याद रखना है इस प्रकार से। तो मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द से हुई है। अगले बढ़ते हैं, अधिगम अंतरण का सिद्धांत है। अधिगम अंतरण का सिद्धांत कौन सा है? मानसिक अनुशासन का सिद्धांत जो है वो अधिगम अंतरण का सिद्धांत देखने को मिल जाता है। ठीक है, अगले बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सीखने के सीखने के स्थानांतरण के लिए सीखने सॉरी सीखने के स्थानांतरण के किस सिद्धांत को अस्वीकृत किया गया है? सीखने के स्थानांतरण के किस सिद्धांत को अस्वीकृत किया गया है, वह कौन सा है? तो वह है प्रत्यारोपण का सिद्धांत, इसको अस्वीकार कर दिया गया है। अगली बात करें, समान अवयव का सिद्धांत संबंधित है। समान अवयव का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो हम पढ़ किसके बारे में हैं? अधिगम के बारे में, तो अधिगम अंतरण से ही संबंधित होगा। ठीक है, अगले बात करें, यहाँ देखा है अधिगम स्थानांतरण का सबसे पुराना सिद्धांत कौन सा है? अधिगम स्थानांतरण का सबसे पुराना सिद्धांत कौन सा है? तो वह है समान तत्व का सिद्धांत, क्योंकि यही किसने दिया था? थॉर्नडाइक ने। किसने? ये थॉर्नडाइक ने दिया था, ये दिया था थॉर्नडाइक ने। पढ़ते आ रहा है ना, समान तत्व का सिद्धांत, वो प्राथमिक की बात कर रहा है। ठीक है, तो थॉर्नडाइक ने दिया था। अगले बात करते हैं, यहाँ देखा है मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति किस भाषा में? मोटा कैसे होगे? जब लेटे लेटे भाई, लेटे लेटे मोटे हो जाओगे तो क्या हो जाएगा? लैटिन। आराम से याद हो गया। अगले बात करते हैं, निम्न में से कौन प्रशिक्षण के स्थानांतरण के सिद्धांत की व्याख्या नहीं करता? निम्न में से कौन प्रशिक्षण के स्थानांतरण की सिद्धांत की व्याख्या नहीं करता? कौन नहीं करता है? तो वो है समान रुचि का सिद्धांत जो है वो इसकी व्याख्या नहीं करता है। तो इस प्रकार से हमारा यूनिट नंबर जो फोर था उसके जो MCQ क्वेश्चन थे वो मैंने यहाँ पर समाप्त कर दिए। दो बार दो पार्टों में है, पार्ट वन पार्ट टू, तो आपको इसको अच्छी प्रकार से पढ़ लेना है। ठीक है, जो कि एक भी क्वेश्चन बाहर ना जाए। अब हम सेकंड पेपर की ओर बढ़ेंगे, यूनिट नंबर फाइव की ओर। ठीक है, यूनिट नंबर फाइव नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करो। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।